प्यारे बच्चों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। इस क्लास में हम लोग hariyana nmms 2022 का पेपर देखने वाले हैं। तो हमने इसमें जो है आपका सेट डी वाला पेपर लिया हुआ है और सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर आपका जो ओ एम आर सीट है उसका यहाँ पर नंबर भरना है और यहाँ पर अपना अनुक्रमांक भरना है अंकों में, यहाँ पर अपना शब्दों में भरना है और यहाँ पर जहाँ पर आप परीक्षा देने जिस स्कूल में जिस स्कूल में गए हैं उस स्कूल का यहाँ पर नाम डालना है। सेम इसी प्रकार से यहाँ पर अपना नाम भरना है और यहाँ पर हस्ताक्षर करना है, सिग्नेचर करना है, ठीक। और इसके बाद पढ़ते हैं तो पेपर आपका जो है कुछ निर्देश इस प्रकार दिए गए हैं कि प्रश्नों की संख्या 48 दी गई है और प्रश्नों की संख्या 180 दी गई। समय आपका 3 घंटे दिया गया है, जो कि हर राज्य की परीक्षा में सेम ऐसे ही होता है। तो बच्चों अपनी आप तैयारी कर सकते हो, कैसे कर सकते हो, सभी लोग प्लेलिस्ट बनी हुई है। हमने बहुत सारे कुल मिला के 50 वीडियो जो आपको दिए हैं, 50 सामाजिक के होंगे और 50 आपके विज्ञान के कम से कम पड़े हुए हैं। तो प्लेलिस्ट में जाकर आप लोग पढ़ लीजिए, सारे पेपर आपको यहीं से आने वाले हैं, सारे क्वेश्चन आपके यहीं से बन जाएँगे। तो कुल मिला के आप विज्ञान और सामाजिक में कम से कम आप 70 में से आप कम से कम 60 प्रश्न या 50 प्रश्न आप यहाँ से ज़रूर कर लेंगे, ये हमारी गारंटी है। और अगर आप अच्छे से पढ़ लेंगे तो 60 प्रश्न आप आसानी से कर लेंगे। बाकी आपका जो सेंट्रल लेवल परीक्षा है एन एम एस की होती है, तो ये हर राज्य में सेम आपका पैटर्न है, बस एक दो क्वेश्चन का फ़र्क पड़ता है जो राज्य से संबंधित पूछे जाते हैं, ठीक। तो आइए देखते हैं आपका किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया था। तो आज हम लोग, अ, जो है सेट का पेपर करने वाले हैं, जिसमें से 35 क्वेश्चन इस वीडियो में आपको, अ, कराने का प्रयास करते हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 91 से। तो बच्चों यहाँ से आपका शुरू होता है सेट पेपर, यानी शैक्षिक क्षमता परीक्षण, और ये भाग आपका दूसरा होगा और इसके लिए आपको डेढ़ घंटे का टाइम मिलेगा। डेढ़ घंटे आपको 90 क्वेश्चन जो आपके रीजनिंग के आते हैं उसके लिए मिलता है और डेढ़ घंटे इसके लिए होता है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन, यानी 91 नंबर बच्चों पूछा गया था कि महात्मा गांधी चंपारण यात्रा क्यों गए, तो क्यों गए थे ये आपको ऑप्शन में लगाना है। ऑप्शन आपके पास बच्चों आपके दिए गए हैं, कौन से हैं? चंपारण में नील बागान मालिकों की दुर्दशा देखने के लिए गए थे, नील बागान मालिकों की प्रगति देखने के लिए गए थे, कंपनी के प्रबंध प्रणाली देखने के लिए गए थे, या राजस्व एकत्रित करने के लिए गए थे। तो 91 नंबर में कौन सा राइट है, एक बार सभी लोग कमेंट करिएगा कि 91 नंबर क्वेश्चन में कौन सा राइट है। तो बच्चों वहाँ पर जो चंपारण में नील के बागान थे उनके मालिकों की दुर्दशा देखने के लिए महात्मा गांधी गए हुए थे चंपारण। तो इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन बच्चों राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चों, ये देखो गणित का क्वेश्चन यहाँ से है।
तो गणित का भी आपको जैसे क्वेश्चन आपके आते हैं सेम उसी प्रकार से आपको करना होता है। और इसमें देखो बच्चों दिया गया है ये विज्ञान का क्वेश्चन है। विज्ञान का क्वेश्चन क्या है कि एक आपतन कोण पचास अंश का है तो आपतित किरण और परावर्तित कोण के बीच का मान बताना है। तो सबसे पहले देखिए मान लेते हैं कि ये आपका दर्पण है और इस पर एक किरण आती है ऐसे से और वो परावर्तित होकर सेम इसी प्रकार से वापस चली जाती है। तो जितना कोण ये आपका होगा ये आपका आपतन कोण हो गया, ये आपका परावर्तन कोण हो गया। तो कहने का तात्पर्य यह है कि ये पचास आपका दिया गया है, ये पचास दिया गया तो ये भी आपका पचास ही होगा, ठीक। ये वाला कोण भी आपका पचास होगा। तो पचास और पचास कितना हुआ सौ, तो ये जो बीच वाला कोण है ये पूछ रहा है, तो ये आपका अस्सी अंश हो जाएगा। तो पचास पचास सौ, और कुल कोण कितना होता है, कुल कोण होता है एक सौ अस्सी अंश। तो एक सौ अस्सी से सौ घटा दोगे तो कितना बचेगा, एक सौ अस्सी से आप सौ घटा दीजिए तो बचेगा आपका अस्सी अंश। तो सेम इसी प्रकार से आप अस्सी यहाँ पे टिक कर सकते हो। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा बच्चों थर्ड ऑप्शन। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा बच्चों, अस्सी अंश। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों दिया गया है, ये आपका गणित का पेपर है, गणित के क्वेश्चन से लिया गया है, गणित का क्वेश्चन है। लिखा है टू वाई प्लस फाइव बटा थ्री बराबर ट्वेंटी सिक्स बटा थ्री माइनस वाई। इसमें वाई का मान ज्ञात करना, कैसे ज्ञात करेंगे आप? सबसे पहले देखो जो आपका दो बटा वाई लिखा है इसको सेम ऐसे ही लिखा रहने देंगे और पाँच बटा तीन को दूसरी तरफ ले जाएंगे और इधर जो वाई दिया गया है इसको आप वाई के पास ले आइए। तो बराबर के इधर जब आएगा ये पक्षांतर जब होगा वाई का तो ये माइनस से ये प्लस का वाई हो जाएगा, ठीक। बराबर के दूसरी तरफ जब आप छब्बीस बटा कितना लिखेंगे, तीन लिखेंगे और इधर आपका आ जाएगा माइनस का <clears throat> plus का है तो माइनस का पाँच बटा में तीन आ जाएगा। अब आप इसको हल करिए तो ये देखो यहाँ पे हो जाएगा दो और एक तीन वाई, कितना हो जाएगा तीन वाई बराबर में, तो यहाँ पर देखो हर बराबर हैं तो ऊपर की संख्याओं को घटा लेते हैं, तो छब्बीस से पाँच घट जाएंगे कितने बचेंगे इक्कीस बचेगा और बटा में कितना बचेगा तीन। तो अब यहाँ से आप काट सकते हो, यहाँ से काटोगे तो ये हो जाएगा तीन एक कम तीन और सात रुक इक्कीस, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा तीन वाई बराबर सात। कितना आया तीन वाई बराबर सात आया, तीन वाई बराबर सात इतना मिला। अब वाई क्या मान ज्ञात करना है तो वाई बराबर सात बटे में तीन, ठीक, ऐसे आप लिख देंगे तो वाई बराबर सात बटा तीन आपका आंसर आ जाएगा, नहीं चौथा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, ठीक। तो तिरसठ नंबर में कौन सा राइट है बच्चों आपका, तिरानवे नंबर में सात बटा तीन आपका आंसर सही है, चौथा ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो बच्चों ये क्वेश्चन विज्ञान से दिया गया है आपका और ये सामाजिक में भी आता है। यहाँ संसाधनों के नाम व उनके प्रकार दिए गए हैं, विकल्पों को देखिए और बताइए कि कौन सा विकल्प सही नहीं है। तो इसमें थोड़ा सा ध्यान देंगे, देखो कोयला दिया गया, ये अनवीकरण संसाधन है, पेट्रोलियम नवी अनवीकरणीय संसाधन है, ये भी आपका सही दिया गया है। इधर देखो दिया गया है जल अनवीकरणीय संसाधन है, तो ये आपका गलत है। क्या है? गलत है, क्योंकि जल जो होता है वो नवीकरणीय संसाधन होता है। सौर ऊर्जा नवीकरणीय होता है, ये भी आपका सही दिया गया है। तो जो आपका गलत है, नहीं की दशा में जो गलत होता है वही सही होता है, ठीक। तो आपका जो गलत है अर्थात थर्ड नंबर, यही आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पंचानबे नंबर बच्चों दिया गया है कि विलय की नीति किस अंग्रेज की देन है, तो बच्चों लॉर्ड डलहौजी की देन थी। सेकंड ऑप्शन आपको लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, परिमेय संख्या की योगात्मक पहचान क्या होती है? बच्चों ये आपका जीरो होता है। किसी भी आप परिमेय संख्या में अगर जीरो जोड़ देते हैं तो उसका मान सेम होता है, अर्थात उस मान में कोई परिवर्तन नहीं होता, ठीक। तो ध्यान रखिएगा, अगर पाँच बटा तीन में जीरो जोड़ दे देंगे तो उसका आंसर पाँच बटा तीन ही आता है। तो इसमें आपका बच्चों राइट आंसर जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जीरो आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सत्तानवे नंबर, किसकी अध्यक्षता में को पूर्ण स्वराज की लड़ाई लड़ी गई थी? किसकी अध्यक्षता में पूर्ण स्वराज की लड़ाई लड़ी गई थी? अर्थात इसमें आपका राइट आंसर चौथा ऑप्शन हो जाएगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो ये बात थी उन्नीस सौ उनतीस की। उन्नीस सौ उनतीस में जब लाहौर अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का, तो उसमें जो है अध्यक्ष कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। तो लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग की थी। तो ये आपको ध्यान रखना है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है। अट्ठानबे नंबर बच्चों क्वेश्चन दिया है कि वह स्थान जहाँ भूकंप पैदा होता है तो बच्चों उसका फोकस कहलाता है। इसको हाइपो सेंटर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हाइपो सेंटर भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा। अंग्रेजी में आ जाए तो हाइपो सेंटर और हिंदी में आ जाए तो फोकस। तो थर्ड ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा अट्ठानबे नंबर में। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं तो इसमें बच्चों आपका राइट आंसर क्या है, एक बार सभी लोग कमेंट करिए। निन्यानवे क्वेश्चन कौन सा सही होगा? निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन से जुड़ा हुआ था? ये सबको क्वेश्चन आता है। सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, भगत सिंह या लक्ष्मी सहगल। इसमें बच्चों आपका राइट आंसर था भगत सिंह। ये हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन संस्था से जुड़े हुए थे और <clears throat> इसके साथ जो है जो आपके सरदार भगत सिंह थे और राजेंद्र लाहिड़ी थे और आपके चंद्रशेखर आज़ाद थे, ठीक। तो ये सब जो है इस सभा से, इस संगठन से जुड़े हुए थे। सौ नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चों, दिया गया है कि एक वर्गाकार कैरम बोर्ड का परिमाप 320 सेंटीमीटर है। एक वर्गाकार कैरम है जिसका परिमाप कितना दिया गया? 320 सेंटीमीटर। उसकी एक भुजा का माप ज्ञात करना है। तो बच्चों जो वर्गाकार होता है, कोई भी क्षेत्र हो, उसका जो परिमाप होता है फोर ए होता है। कितना होता है? फोर ए। तो फोर ए बराबर दिया गया है 320। कितना दिया गया है? 320 दिया गया है। यहाँ से आप ए का मान निकाल लीजिए तो ए बराबर कितना हो जाएगा बच्चों? तीन सौ बीस बटे में चार। यहाँ से आप निकालेंगे तो चार से आप बत्तीस को भाग कर देंगे तो चार एक कम चार, चार आठ है बत्तीस, बत्तीस और ये जीरो तो अस्सी हो जाएगा। ए बराबर कितना आ जाएगा? अस्सी। तो राइट आंसर बच्चों क्या हो जाएगा, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? तो अस्सी सेंटीमीटर, ये आपका दूसरा सेकेंड सेकेंड ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा सौ नंबर में। तो सौ नंबर में बच्चों आपका राइट आंसर सेकेंड वाला हो जाएगा अस्सी सेंटीमीटर। एक सौ एक नंबर क्वेश्चन दिया गया, टीपू सुल्तान की तलवार किस स्टील से बनी थी? तो टीपू सुल्तान की तलवार किस स्टील से बनी थी? एक सौ एक नंबर में बच्चों आपका राइट आंसर जो आपका जाता है सेकेंड ऑप्शन अर्थात वुड्स की बनी थी। किसकी बनी थी? वुड्स की, ठीक, वुड्स की, ठीक, ध्यान रखिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं एक सौ दो नंबर में निम्नलिखित में से कौन मृदा निर्माण का महत्वपूर्ण घटक है? मृदा निर्माण का घटक कौन है? तो एक सौ दो नंबर में बच्चों आपका राइट आंसर है चौथा, यानी उपरोक्त सभी। जनक, शैल, वनस्पति जात और जलवायु, इन सभी से मिलकर क्या बनता है? मृदा का निर्माण होता है और ये मृदा के घटक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चों, एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन में दिया गया था कि निम्नलिखित में से किस संसाधन का वाणिज्यिक मूल्य है? वाणिज्यिक मूल्य किसका है? स्वच्छ वातावरण का, मनोरम दृश्य का <clears throat> और <clears throat> सूती वस्त्र का, सुहावना मौसम का। तो इसमें बच्चों आपका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ तीन नंबर में बच्चों आपका तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा सूती वस्त्र, ठीक। तो वाणिज्यिक संसाधन का वाणिज्यिक मूल्य क्या है? तो सूती वस्त्र, ठीक, ध्यान रखिएगा, थर्ड ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चौथा नंबर क्वेश्चन, एक चतुर्भुज की रचना के, एक चतुर्भुज की रचना के लिए कितनी विशेषताएँ विशेषताएँ अंगों की आवश्यकता होती है? कितनी अंगों की आवश्यकता होती है चतुर्भुज के निर्माण में? तो 104 नंबर में बच्चों आपका राइट आंसर हो जाएगा दूसरा वाला ऑप्शन पाँच। पाँच चीज़ों की आवश्यकता होती है, या तो चार भुजाएँ दी गई हों और एक विकर्ण दिया गया हो, ठीक, तब आप ज्ञात सक, ज्ञात कर सकते हो, या तीन भुजाएँ दी गई हैं और दोनों विकर्ण दिए गए हों, तब आप उसकी चतुर्भुज की रचना कर सकते हो, ठीक। तो 104 नंबर में बच्चों आपका राइट आंसर आ जाएगा सेकंड वाला, ठीक, पाँच चीज़ों की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पाई चार्ट में हम आंकड़ों को किसमें बदल देते हैं? पाई चार्ट में हम आंकड़ों को किसमें बदल देते हैं? लाइकेन, कोण या वृत्त या प्रतिशत, ठीक, तो किसमें बदलते हैं ये बताना है आपको। तो 105 नंबर में बच्चों आपका राइट आंसर जो हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन, कोण में बदलते हैं। किसमें बदलते हैं? 105 नंबर में आपका कोण में बदलते हैं, आपका सेकेंड ऑप्शन बच्चों राइट हो जाएगा। पाई चार्ट जो आपका ऐसे बनता है, ठीक, ये पाई चार्ट होता है, पाई ग्राफ होता है, इसमें हम किसी भी चीज़ को कोण में बदलते हैं। किसमें बदलते हैं? कोण में, ठीक, कोण के माध्यम से दर्शाते हैं, तो उसमें आपका सेकेंड ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बर्फ पर चलना कठिन है क्योंकि दाब अधिक है, दाब कम है, घर्षण अधिक है, घर्षण कम है। तो इसमें बच्चों आपका एक सौ छः नंबर में आपका चौथा ऑप्शन सही होना चाहिए, घर्षण कम होता है इसलिए हम बर्फ़ पर नहीं चल सकते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। 106 नंबर में आपका राइट आंसर बच्चों हो जाएगा चौथा ऑप्शन। 107 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, दिया गया है कि वह जानवर जो बच्चे पैदा करते हैं, तो जो बच्चे पैदा करते हैं क्या कहलाते हैं? बच्चा देने वाले, अंडा देने वाले, या पहला और दूसरा। तो जो बच्चे देते हैं वो बच्चा पैदा करने वाले कहलाते हैं। इसके अलावा ऑप्शन आपका दे सकता है जरायुज, क्या दे सकता है? जरायुज। जरायुज जो होता है, जो बच, जो बच्चे देते हैं जानवर उनको कहते हैं जरायुज, और जो अंडे देते हैं उनको अंडयुज कहते हैं। ठीक, वह जंतु जो बच्चे देते हैं वो जरायुज कहलाते हैं और जो अंडे देते हैं वो अंडयुज कहलाते हैं। ठीक, अच्छे से आप पढ़िए, कक्षा आठ की विज्ञान में सारा है कुछ दिया गया है। इसके बाद है लाहौर गेट सुधार योजना शुरू की गई थी अट्ठासी में, छियासी में, 1911 में, 1936 में। 108 नंबर में बच्चों आपका राइट आंसर है फर्स्ट ऑप्शन, अर्थात 1888 में लाहौर गेट सुधार योजना शुरू की गई थी। इसके अलावा 109 नंबर की बात करते हैं तो 9 मई अठारह सौ सत्तावन को कितने सिपाहियों को सेवा से बर्खास्त किया गया और 10 साल की सज़ा दी गई थी? तो कितने सिपाहियों को ये के साथ ये काम किया गया था? तो इसमें बच्चों आपका राइट आंसर है 109 नंबर में सेकेंड ऑप्शन 85 आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, 85 सिपाहियों को बर्खास्त किया गया और उनको 10 साल की सज़ा सुनाई गई। 110 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं तो लिया दिखा गया है कि निम्नलिखित में से किस रासायनिक विधि का उपयोग पानी को शुद्ध करने के लिए किया जाता है। तो ध्यान रखिएगा इसमें क्लोरी, क्लोरीनेशन होता है, यानी क्लोरीन गैस का निर्माण या क्लोरीन का निर्माण किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। 110 नंबर में आपका सेकेंड ऑप्शन बच्चों सही हो जाएगा, क्लोरी, क्लोरीनेशन, क्लोरीनेशन। ठीक, सेकेंड ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चों, क्वेश्चन आपके बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अंग्रेजों का विश्वास था कि सर्वेक्षण जरूरी होते हैं। अंग्रेजों का क्या विश्वास था कि सर्वेक्षण बहुत ज़रूरी होते हैं और इतिहास किसके लिए ज़रूरी होते हैं? इतिहास लिखने के लिए, अच्छी तरह फैसले लेने के लिए, या <clears throat> अच्छी तरह से शासन करने के लिए, या उपरोक्त में से सभी। तो 111 नंबर में बच्चों आपका राइट आंसर है थर्ड वाला ऑप्शन, अच्छी तरह से शासन करने के लिए क्या होता है, हमको <clears throat> अंग्रेज़ों ने सोचा कि सर्वेक्षण करना ज़रूरी है। थर्ड ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं <clears throat> तो क्वेश्चन नंबर 112, यदि संख्या ये तीन एक्स और सात चार नौ से विभाज्य है तो x का न्यूनतम मान कितना होगा ये बताना है। तो बच्चों सबसे पहले आपको ये ध्यान देना है कि तीन प्लस एक्स और प्लस सात और प्लस चार, ये जो मान जोड़ के आना चाहिए वो नौ से विभाजित होना चाहिए, तभी आपका जो है ये नौ से कटने वाली है संख्या, ठीक, नौ से कटने वाली है। तो सबसे पहले ध्यान देंगे कि सात और चार ग्यारह, ग्यारह और तीन कितना हुआ, ग्यारह और तीन हुआ चौदह, कितना हुआ, चौदह हुआ। तो अब यहाँ पर मिनिमम कितना अंक हम लिखें नौ के एक्स की जगह पर, यानी चौदह प्लस एक्स हुआ यहाँ पर, यानी सात और तीन दस, दस और चार चौदह, चौदह और प्लस एक्स हुआ। चौदह प्लस एक्स को कितना हम एक्स की जगह लिखें, यानी आया चौदह प्लस एक्स, इतना आया बटे में नौ। ऐसी कौन सी संख्या एक्स की जगह लिखी जाए कि इनको जोड़ने पर हम नौ से भाग कर सकें जो पूरा पूरा कट जाए। तो चौदह और चार अट्ठारह हुए, चौदह और चार अट्ठारह, और तभी आपका ये कटेगा, ठीक। तो लिखा है कि x की जगह पर कौन सा मान रखेंगे, तो चार रख देंगे। जब चार रख देंगे चौदह चार अट्ठारह हो जाएंगे, अट्ठारह नौ से विभाजित हो जाता है, तो जायज़ सी बात है ये पूरा पूरा कट जाएगा, विभाजित हो जाएगा। तो आपका चौथा ऑप्शन इसमें एक सौ बारह नंबर में राइट हो जाएगा, ठीक। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं एक सौ तेरह नंबर कि ये किसने कहा था शिक्षा का अर्थ बालक और मनुष्य के शारीरिक शरीर मन आत्मा में सर्व सर्वश्रेष्ठ का सर्वांगीण विकास करना है, सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ तथा सर्वांगीण विकास करना है, ये होना चाहिए। तो तेरह नंबर में बच्चों आपका राइट आंसर था महात्मा गांधी ने कहा था। थर्ड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा इसमें एक सौ तेरह नंबर में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चौदह नंबर क्वेश्चन था कि अंग्रेजों को बंगाल में सीमित क्षेत्र में व्यापार की इजाज़त किसने दी थी। तो सीमित क्षेत्र, बंगाल में सीमित क्षेत्र के लिए व्यापार करने की इजाज़त बच्चों किसने दी थी, जिसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा चौथा शाहजहाँ ने दी थी। ये फोर्थ ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो एक सौ पंद्रह नंबर क्वेश्चन बच्चों दिया गया है कि उनचास पी स्क्वायर माइनस छत्तीस का गुणनखंड होगा। तो गुणनखंड क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर देखो दिया गया है उनचास पी स्क्वायर, ठीक, और यहाँ पे दिया गया छत्तीस। क्वेश्चन आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछे भी जाने वाले हैं। तो उनचास यहाँ पर दिया गया तो इसको आप लिख सकते हो सात पी का स्क्वायर, क्या लिख सकते हो, सात पी स्क्वायर माइनस ये आपका छः का स्क्वायर हो जाएगा। अब ये हो गई पूर्ण वर्ग संख्याएं। तो अब यहाँ पर आपको a minus b a plus b का सूत्र लगा देना है। तो ये आपका सूत्र क्या बन जाएगा बच्चों, तो यहाँ पे देखेंगे हम ऐसे लिख देंगे सात पी का स्क्वायर, ये पी का होल स्क्वायर है, और माइनस छः का स्क्वायर, ठीक। तो ये आप लिख सकते हो सात पी प्लस सिक्स एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में सात पी माइनस सिक्स एक ब्रैकेट में, ठीक। तो ऐसे आपका जो भी ऑप्शन है वो आपका राइट हो जाएगा। तो इसमें देखो सेवन पी माइनस सिक्स और सेवन पी प्लस सिक्स या सिक्स माइनस सेवन पी, तो ये आपका थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक। तो।